दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं जनरल हिंदी का ये मॉक टेस्ट है बारह नंबर, ठीक है। इसके पहले ग्यारह करवा दिए हैं मैंने ऑलरेडी, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप चैनल पर जाइए, लिंक भी उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उसको देख लीजिए। और भी उसमें बहुत सारे टेस्ट कराए गए हैं, तो आप उसको देखेंगे, निश्चित तौर पर आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। और ये जनरल हिंदी कहीं भी आए उसमें सभी, चाहे वो लेखपाल हो, पीटी के लिए, वीडियो के लिए, आर ओ आर ओ के लिए, यूपी पीसीएस के लिए, या यूपी ट्रिपल एस सी का कोई सा भी एग्जाम हो, जहाँ पर या अन्य भी आयोग जो भी पूछते हैं, जनरल हिंदी कहीं भी आएगा तो वो सभी जब सब कॉमन ही होता है, कुछ चीज, कुछ पॉइंट्स को छोड़ करके, या कुछ पॉइंट प्लस हो जाते हैं, कुछ पॉइंट माइनस हो जाते हैं, ठीक है। तो वो सभी जगह काम आएगा आपको। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। वीडियो इसका पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आपको इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपको पीडीएफ ईजिली मिल जाएगा और जो भी मैं जानकारी और भी चीज़ें बताता रहता हूँ परीक्षा से संबंधी, वो भी आपको आप तक पहुँचती रहेंगी। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं। सबसे पहले प्र-, पहला प्रश्न कौन सा है। देखिए, वाक्य में त्रुटिपूर्ण भाग का चयन करना है। देखिए इसमें कौन सा त्रुटिपूर्ण भाग है, भाग है। भारत सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक लिखा हुआ है, ठीक है। तो लोकतांत्रिक नहीं होता है, लोकतांत्रिक होता है, तो ध्यान रखिएगा, पढ़ने से ही समझ में आ जाएगा आपको कि उसमें क्या दिक्कत आ रही है। लोकतांत्रिक होता है, लोकतांत्रिक नहीं, ठीक। आनंद का पर्यायवाची क्या होता है? प्रमोद, ठीक। जिसके सिर पर चंद्रमा हो तो चंद्रशेखर, यानी भगवान शिव, ठीक। जो देने योग्य हो तो वो क्या है? दे, ठीक है। सिंपल सा है, बहुत कोई भारी भरकम चीज़ नहीं है। वांग्मय का संधि विच्छेद कीजिए, तो ये वांग्मय एक तो देखिए कि दो चीज़ें हैं, एक तो वांग्मय कौन सी संधि है, तो वांग्मय का पहले आप, अ, संधि विच्छेद कीजिए, तो वाक धन मय यानी कि वांग्मय, ये कौन सी संधि है? अ, व्यंजन संधि है। इसमें क्या होता है, जब, अ, वर्ण के मतलब ये, अ, वर्ग का जो, जो वर्ग होते हैं, जैसे का वर्ग चा वर्ग होता है ना, कचटतब, तो ये का वर्ग में अगर वर्ग के प्रथम वर्ण, ठीक है, प्रथम वर्ग के प्रथम वर्ण के बाद ना और माँ, यानी प्रथम वर्ग के बाद ना या माँ आवे, तो यहाँ पे माँ आ रहा है, ठीक है, तो इसी, अ, वर्ग में, मतलब का वर्ग में ही इसका जो पंचमाक्षर होता है, पंचमाक्षर किसको बोलते हैं? जो पांचवा अक्षर होता है। आपने I hope कि ये जो चीज़ मैं बता रहा हूँ आपने पढ़ रखी होंगी, ठीक है, वर्णमाला आपने पढ़ रखी होगी। तो पंचमाक्षर कौन से होते हैं? जो अंगा या णा नामा होते हैं ना, अंगा या णा ना मा, ये इनको पंचमाक्षर बोलते हैं, ठीक है। तो ये जब ना का के बाद क्या, यानी कि का के बाद उसका अंगा हो जाएगा, ये पंचमाक्षर हो जाएगा। यदि प्रथम वर्ण के बाद, वर्ग का जो प्रथम वर्ण है उसके बाद अगर ना और माँ आवेगा तो उसी वर्ग में पंच पांचवा अक्षर हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे देखिए जो मैं बताना चाह रहा हूँ आपको कि व ये का के बाद माँ अगर आया तो क्या हो गया, वो अंगा हो गया, ठीक है, इसीलिए वो वांग्मय हो गया, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा, मैंने बता दिया क्योंकि आपको व्यंजन संधि भी क्लियर हो जाए, ठीक है। संयोग का जो विलोम होता है क्या होता है, वियोग, ठीक है। चंद्रभाल, चंद्रभाल में कौन सा समास है, तो बहुव्रीहि समास होगा। यानी बहुव्रीहि समास क्या है, जो दो पद मिल करके, ठीक है, किसी तीसरे अन्य पद की विशेषता बताएं। यानी चंद्रभाल में चंद्र और भाल, यानी कि आप अगर चंद्रभाल बोलेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ भाई जिसके सिर भाल पे यानी सिर पे माथे पे चंद्रमा हो, तो यानी कि किसका बोध हो रहा है। तो यहाँ पे कोई वैसा बोध नहीं हो रहा है, यहाँ पे सीधे सीधे भगवान शंकर की जो है वो, शिव की जो है वो आपको प्रतिमा दिखाई दे रही है कि भाई उनके ही माथे पे चंद्रमा है, तो चंद्रभाल हैं वो, ठीक है, इसीलिए ये बहुव्रीहि समास है, ठीक है। नाक पर गुस्सा होना यानी तुरंत क्रोधित होना, बोलते हैं कि नाक, इनके नाक पे गुस्सा जो है रखा हुआ है, तो वो मतलब तुरंत क्रोधित हो जाते हैं। सामाजिक का शुद्ध रूप तो सामाजिक लिखा हुआ है, जबकि होता क्या है, सामाजिक होता है, बड़ा सा होगा, ठीक है। बिन, बिन किसका है, बिन तो आपको लग रहा होगा ये संस्कृत तो है नहीं, उर्दू भी नहीं है, उर्दू में बे होता है, अंग्रेजी तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, हिंदी ही है। जैसे बिन ब्याहा, बिन काम, ऐसे करके होता है ना, तो वो वो चीज़ है, तो हिंदी का है, ठीक है, बिन। शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, तो कारक पूछ रहा है, तो भाई कारक आपको, कारक कौन सा है इसमें, कर्ता, ठीक है। कर्ता कैसे हम जानते कैसे हैं, कारक और कारक चिन्ह अलग अलग चीज़ें, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। कर्ता, कर्ता का चिन्ह क्या है, कारक चिन्ह क्या है, ने, तो कर्ता ने कर्म को, ऐसे करके सारे जो आठ हैं उनको याद रखिए आप, बहुत काम आएगा वो। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ऐसे ऐसे करते हुए जो भी हैं सारे उनको याद रखिए आप। तो इसमें क्या है, कर्ता जैसे शिक्षक ने, तो आप ने क्या है, कर्ता, यहाँ पे कर्ता कारक होगा, ठीक है, ने। अब देखिए वही नीचे प्रश्न भी पूछ लिया है कि कौन सा परसर्ग, परसर्ग कारक चिन्ह, कारक, कारक विभक्तियां जो होती हैं उसी को परसर्ग भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, उसी को बोलते हैं, ये ने हो जाएगा इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी में कितने लिंगों का प्रयोग होता है? तो हिंदी में सिर्फ दो ही लिंग होते हैं, एक स्त्रीलिंग और एक पुल्लिंग, ठीक है, पुल्लिंग, बस हिंदी में दो ही लिंग होते हैं। अब संस्कृत में जो है तीन होते हैं, एक स्त्रीलिंग, एक पुल्लिंग और एक उभयलिंग, ठीक है। तो वो संस्कृत में होता है, हिंदी में जैसे हिंदी में दो ही वचन होते हैं, एक वचन बहुवचन, लेकिन वहाँ पे एक वचन द्विवचन बहुवचन संस्कृत में होता है, ठीक है। संस्कृत और हिंदी में ये फ़र्क है, ठीक है। अपवाद को छोड़कर वर्णमाला के अक्षरों को किस लिंग में मतलब होते हैं ये, तो पुल्लिंग ही होते हैं। का लिखा जाता है, खा लिखा जाता है, गा लिखा जाता है। मैंने स्त्रीलिंग पुल्लिंग का एक बहुत बढ़िया तरीका बताया है आपको। किसी भी चीज़, कोई भी शब्द हो, उसको आप अगर पुल्लिंग या स्त्रीलिंग आपको पहचानना है, उसका थोड़ा वाक्य प्रयोग कर लीजिए। मतलब जैसे का, जैसे बोला तो का लिखा जाता है, यानी का लिखो, का लिखा जाता है, लिखी नहीं जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप करेंगे तो आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में बहुत आसानी से आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिए, छोटी-छोटी चीज़ें हैं लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं, ठीक। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग सदैव बहुवचन के रूप में होता है? तो प्राण जो है वो सदैव बहुवचन में होता है। प्राण निकल गए बोलते हैं ना, इनके प्राण निकल गए, तो ये सदैव बहुवचन में होता है, बाकी सब नहीं, ठीक है। हिंदी में मैं का बहुवचन क्या है? हिंदी में मैं का बहुवचन होता है हम, ठीक है। बिल्ली छत से कूद पड़ी, कौन सा कारक है? तो देखिए वही चीज़ अभी मैंने बताया आपको ना कि कर्ता ने कर्म को करण से ऐसे करके जब करेंगे तो इसमें आपको अपादान आएगा। अपादान से द्वारा होता है, से द्वारा अपादान का मतलब होता है कि जहां अलगाव की स्थिति हो, यानी बिल्ली छत से कूद रही यानी छत से अलग हो रही है ना, तो यहाँ पे छत से अलग हो जाएगा, करण संप्रदान नहीं होगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा आप, जहाँ पे अलगाव होगा यानी कि जैसे पेड़ से आम गिरा तो वहाँ भी अपादान ही होगा, यानी से गिरा, या हिमालय से, हिमालय से ऐसे करके गंगा निकलती हैं या ऐसे कुछ करके, तो वहाँ जहाँ से अलगाव की स्थिति होगी वहाँ पे आपको अपादान कारक होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जिसके लिए कुछ किया जाए या जिसको कुछ दिया जाए, इसका बोध कराने वाले शब्द में कौन सा कारक होता है? तो ये होता है संप्रदान, याद रखिएगा इसको, ठीक है। ये एकदम फैक्चुअल चीज़ है, तो यहाँ ध्यान रखिएगा। जैसे बोल, जैसे आप पूछा कि राजा ने, जैसे एक उदाहरण बता रहा हूँ कि पिछले पिछले टेस्टों में मैंने करवाया भी है, तो राम ने श्याम को ये दिया, ठीक है, तो वो चीज़ फिर वहाँ पे क्या होगा, संप्रदान कारक होगा, मतलब दिया, दान दिया, देने के, जब देने का बोध होगा तो आपका संप्रदान होगा। अपादान कारक उत्तम पुरुष बहुवचन क्या होगा, हमसे, ठीक है, तो याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भूतकाल के भेद में नहीं आता, तो संभाव्य नहीं आता है, बाकी ये भी होता है, ये भी होता है, ये भी होता है, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्न के चार विकल्पों में से दिए गए वाक्य का सही काल पहचानना है आपको। तो दीपा पौधे, पौधों को पानी दे रही थी, यानी कि अभी उसका कार्य पूर्ण नहीं हुआ था, यानी अपूर्ण भूत, ठीक है, अपूर्ण भूत दे रही थी। पराजय में कौन सा उपसर्ग है, तो परा। अपहरण में कौन सा उपसर्ग है, तो ये अप, अपधन हरण अपहरण, ठीक।
इस तरीके से ये तेईसवां प्रश्न हो गया। चौबीसवां देखते हैं, चौबीसवां पाँचवां, इसमें ये क्रम से लगाना है, तो आप देखिए इसको पढ़ेंगे, बहुत ईजी है, समझ में आ जाएगा आपको। देखिए समाचार पत्रों, तो समाचार पत्रों में, अब आप देखिए समाचार पत्रों में, आ, समाचार पत्रों में आ, प्रकाशित विज्ञापनों, तो अब आपको या मिल गया पहले, ठीक है, तो दो में है, ये वाला कट जाएगा आपका, ये भी कट जाएगा, इसको एलिमिनेशन मेथड बोलते हैं। जैसे समाचार पत्रों में प्रकाशित विज्ञापनों, तो आपको ये समझ में आ गया, थोड़ा सही मतलब वाक्य बन रहा है, ठीक है। प्रकाशित विज्ञापनों द्वारा लोग उपयोगी आवश्यक उत्तमोत्तम पदार्थों से परिचित होते हैं, यानी कि पहले या हो गया, फिर उसके बाद वाह हो गया, तो या वाह किस में है, एक ही में है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। तो एक या दो आपको जैसे ही मिल जाए वो आप निका टिक लगाइए, आगे बढ़िए। भारत जैसे देशों के लिए, तो यानी कि भारत जैसे देशों के लिए या भारत जैसे अधिक जनसंख्या वाले देशों के लिए, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ना, तो इसको देखिए ऐसे देखिए, भारत जैसे अधिक जनसंख्या वाले देशों के लिए कुटू कुटीर उद्योग अत्यंत उपयोगी सिद्ध हो सकता है। तो यानी पहला तो ये हो ही गया देशों, ये पहला ये वाला हो जाएगा यहाँ पे, पहला अधिक जनसंख्या वाले देशों के लिए, यानी कि ला वा, तो ला और वा कहाँ है, ला और या कहाँ है, पहले ए, यानी करेक्ट आंसर होगा ए, ठीक है। इस तरीके से मैंने आपको 25 प्रश्न इसमें करवा दिए हैं, ठीक है, 25 प्रश्न करवा दिए हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इनको आप प्रैक्टिस करिए, एक बार दो बार वीडियो को देखिए। अगर आपके प्रश्न गलत हो रहे हैं, हिंदी में कम से कम आपको 24-25 नंबर लाने हैं, ये ये मान के चलिए कि 24 से 25 प्रश्न लाने हैं, मतलब सही प्रश्न करने हैं। एक आध कहीं गलत हो जाए ठीक है, अदरवाइज़ वो भी ना गलत हो तो बहुत अच्छी बात है। पढ़ते रहिए, बुक से भी पढ़ते रहिए, जहाँ पे भी आपको मटेरियल मिले पढ़ते रहिए, ठीक है। और चैनल पर बहुत सारी प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, ताबड़तोड़ सीरीज़ है, उसको देख लीजिए आप, ठीक है। ज्योग्राफी की है, हिस्ट्री वाली है, मॉडर्न हिस्ट्री की है, वो सब पढ़ के जाएंगे तो जीएस आपका बहुत मजबूत हो जाएगा, ठीक है। यूपी स्पेशल का है, उसमें प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको भी देख लीजिए आप। और बहुत छोटे छोटे वीडियोज़ हैं, बहुत बड़े बड़े वीडियोज़ नहीं हैं, आप उनको 1.25 के स्पीड से देखेंगे या 1.5 की स्पीड से देखेंगे तो वो आपको बहुत कम लगेगा, लेकिन आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में इसको, ठीक है। और अपना स्कोर कमेंट कीजिएगा आपने कितना किया। और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।